Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आप सभी को ये दिखाने वाली हूँ कि आप निर्जला एकादशी की पूजा किस प्रकार से करें, उस दिन व्रत किस प्रकार से रखें। तो निर्जला एकादशी को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है और यह भी माना जाता है कि इस दिन अगर आप एकादशी का व्रत रखते हैं तो आपको साल भर की एकादशियों का पुण्य प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं आपको पूजन किस प्रकार से करना है। पूजन जो है आप सुबह के समय कर सकते हैं। एकादशी के सूर्योदय से लेकर दशमी के सूर्योदय तक आपको अपना एकादशी का व्रत रखना है और माना जाता है इस दिन आपको निर्जल व्रत रखना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर रंगोली बनाई है, पाटा रखा है और पाटे पर पीले रंग का कपड़ा बिछाया है। अगर किसी कारण से आप निर्जल व्रत रख नहीं पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, नॉर्मल एकादशी का जिस प्रकार से आप व्रत रखते हैं उसी तरीके से इस एकादशी का भी रख लें। तो सबसे पहले मैंने विष्णु लक्ष्मी जी की फ़ोटो रखी है। उसके बाद तुलसी के पत्ते पर मैं हमारा कलश विराजित करूंगी। तुलसी और तिलों का आप उपयोग कर सकते हैं और तुलसी और तिलों की सहायता से ही हम हमारी एकादशी का पूजन करेंगे। आज के दिन चावल ग्रहण ना करें, जितना हो सके उस आज के दिन दान पुण्य करें, शरबत बांटें, ठंडी चीज़ें बांटें। तो कलश में मैंने गंगा जल जल भरा है, कलश के कंठ में मोली बांधी है, स्वस्तिक बनाया है। उसके बाद कलश में पीले हल्दी में और चंदन में रंगे चावल या फिर तिल डालें, तुलसी का पत्ता डालें। चावल ग्रहण नहीं करने होते हैं पर पूजा में कलश स्थापना में उपयोग कर सकते हैं, पर चावल खाने नहीं चाहिए। इसके बाद हमने कलश में पांच पत्ते रखे हैं और उसके ऊपर हमारा नारियल रखेंगे। आप नारियल का मुख ऊपर की तरफ या अपनी तरफ रख सकते हैं। नारियल पर भी मोली बांधें और पांचों आम के अशोक के पत्तों पर चंदन रोली लगाएं। इसके बाद हम गणेश जी की स्थापना करेंगे, क्योंकि गणेश जी प्रथम पूजनीय है तो हम उनका पूजन अवश्य करेंगे। उसके बाद आप अपने लड्डू गोपाल को पंचामृत से स्नान कराकर, नए वस्त्र धारण कराकर या साफ वस्त्र धारण कराकर बैठा सकते हैं। इसके बाद हम हमारा पूजन आरंभ करेंगे। सबसे पहले गणेश जी को, सभी को हम जल का छींटा देकर स्नान कराएंगे। फिर गणपति पूजन करेंगे। गणेश जी को चंदन, रोली, मोली, फूल अर्पित करेंगे और साथ ही साथ उन्हें दुर्वा भी अर्पित करेंगे। तो गणपति जी को चंदन लगाकर हम रोली लगाएंगे, उन्हें वस्त्रों के रूप में मोली पहनाएंगे और इत्र लगाएंगे। आज की एकादशी के दिन लोग निर्जल व्रत रखते हैं, यानी निराहार और बिना पानी के, बिना भोजन और बिना पानी के इस एकादशी का व्रत रखा जाता है। तो इसीलिए माना जाता है ये एकादशी बहुत फलदायी है। और अगर आप किसी भी और एकादशी का व्रत नहीं रख पा रहे हैं तब भी निर्जला एकादशी का व्रत तो रखें ही रखें। इसके बाद हम हमारा कलश पूजन करेंगे। कलश पर हल्दी, रोली अर्पित करेंगे। उसके बाद कलश पर फूल चढ़ाएंगे। भगवान विष्णु की पूजा में, लड्डू गोपाल की पूजा में पीले रंग का विशेष महत्व होता है। तो एकादशी की पूजा में आप भगवान को पीले फूल चढ़ाएं। और इस बाद हम भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करेंगे। तो लक्ष्मी जी और विष्णु जी का पूजन अगर आप एक साथ करते हैं तो ये अत्यंत फलदायी है। आप भगवान कृष्ण और राधा, माता राधा की पूजा कर सकते हैं, विष्णु जी लक्ष्मी जी की पूजा कर सकते हैं, अलग-अलग दोनों की मूर्ति भी विराजित कर सकते हैं, जैसे आपके घर में भगवान की जैसी भी मूर्ति हो। इसके बाद हम भगवान को चंदन अर्पित करेंगे। विष्णु जी को चंदन अति प्रिय है, लड्डू गोपाल को विष्णु जी को चंदन अर्पित करेंगे। माता को हम कुमकुम का यानी रोली का तिलक करेंगे। इसके बाद अब हम भगवान को वस्त्र रूपी मोली अर्पित करेंगे और इत्र लगाएंगे। तो लक्ष्मी माता को भी सुगंधित चीज़ें अति प्रिय हैं, तो आप भगवान को इत्र लगाएं। आज के दिन हर एकादशी के के दिन दान पुण्य का विशेष महत्व होता है, तो कोशिश कर कर आप शरबत हैं ये सब चीज़ें ज़रूर दान करें। आज के एकादशी के दिन आपको शरबत ज़रूर से दान करना चाहिए। माना जाता है कि इस एकादशी के दिन आप स्वयं निर्जल रहकर दूसरों को जल का भंडारा कराते हैं, दूसरों को जल पिलाते हैं, तो जितना हो सके दूसरों को जल पिलाएं। किसी पानी के प्याऊ पर आप दान कर सकते हैं। और इसके बाद आपको भगवान को तुलसी चढ़ानी है, फूल चढ़ानी है। आप भगवान का विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। इसके बाद हम दीपक प्रज्वलित करेंगे। दीपक पर भी हम हल्दी, रोली, चावल चढ़ाकर हमारे दीपक का पूजन करेंगे। भगवान को धूप दीप दिखाएंगे। धूप दीप दिखाने के बाद जैसा मैंने आपको बताया दीपक का भी हम पूजन करेंगे। दीपक हमारी पूजा के साक्षी होते हैं, तो उन्हें हम हल्दी, रोली, फूल अर्पित करेंगे और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः बोलते हुए आप अपनी पूरी पूजा कर सकते हैं। सुबह नहा धोकर आपको अपनी पूजा आरंभ करनी चाहिए और सुबह सुबह ही अपनी पूजा कर लेनी चाहिए। इसके बाद हम भगवान को जल अर्पित करेंगे और शरबत, जूस, किसी भी प्रकार की कोई भी ठंडी चीज़ जैसे शरबत, जूस, शेक्स, जो भी आप चाहें भगवान को चढ़ा सकते हैं। पर आमरस का विशेष महत्व होता है, तो आप आज भगवान को आमरस का भोग लगाएं और भगवान विष्णु के भोग में तुलसी दल ज़रूर से रखें। और गणेश जी को तुलसी दल वाला भोग अर्पित नहीं किया जाता है, इसलिए हमने उन उनके लिए अलग से प्रसाद रखा है। इसके बाद अगर आप आमरस नहीं बना पा रहे हैं तो आप भगवान को डायरेक्ट आम भी चढ़ा सकते हैं। अब जो विशेष दान होता है आज के दिन, आपको एक मटका या फिर एक छोटा सा मिट्टी का कलश, छोटी सी मिट्टी की कुल्हड़ में शरबत भर के या जल भरकर उसके ऊपर सराई रखकर सराई में चीनी या फिर आप आम, खरबूजा दोनों में से कुछ भी रख सकते हैं, तरबूज भी आप ले सकते हैं। तो ये आपको ज़रूर से दान करना चाहिए। एक कलश लिया है मैंने, एक लोटा जल, उसके ऊपर सराई में आम रखा है। आम की जगह आप चीनी भी रख सकते हैं, जो भी आप चाहें। तो ये आपको किसी भी गरीब को, किसी भी मंदिर में आपको दान ज़रूर से करना चाहिए। आज के एकादशी के दिन इसका दान आपको ज़रूर से करना है। तो पूजन में ये अपने कलश को विराजित करें और उसके बाद इसे दान कर दें, जो मिट्टी वाला कलश हमने रखा है। तो इस प्रकार से आपका जो पूजन है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको निर्जला एकादशी की कहानी सुननी है, फलों का भोग लगाना है, फल, पंचामृत ये सब बनाकर आप बांट सकते हैं, भक्तों में बांट सकते हैं, मंदिर में चढ़ा कर आ सकते हैं, कान्हा जी के मंदिर में चढ़ा के आ सकते हैं, भजन कीर्तन करें और आज का दिन भगवान की भक्ति में लीन होकर मनाएं। तो इसके बाद आपको कपूर आरती करनी है और कपूर आरती करने के बाद अंत में दक्षिणा चढ़ाएं इच्छा अनुसार। और ये जो कलश हमने रखा है, मिट्टी का जो लोटा भर के रखा है, इसी के साथ आपको दक्षिणा दान कर देनी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देती हूँ, अगर आप निर्जल व्रत नहीं रख पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, भगवान हमारी भक्ति से ज़्यादा खुश होते हैं। आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और उसी के बाद, क्योंकि गर्मी का मौसम भी चल रहा होता है, अगर आपकी हेल्थ आपको अलाउ करे तभी आप निर्जल व्रत रखें, वरना आप पानी पीकर भोजन कर कर भी, मतलब जो व्रत वाला खाना होता है वो खाकर भी अपना व्रत कर सकते हैं, जैसे भी आपकी सुविधा हो। निर्जला एकादशी पर निर्जल व्रत भी रखा जाता है और भोजन कर कर पानी पीकर जो नॉर्मल व्रत होता है वैसे भी व्रत रखा जाता है। तो जैसे भी आपकी इच्छा हो उस प्रकार से आप व्रत रख सकते हैं, क्योंकि अगर आप भूखे रहेंगे और अगर आपका पूजन में मन ही नहीं लगेगा तो वो व्रत भी किसी काम का नहीं रहेगा। तो आप इस प्रकार से पूजन करें कि आप भगवान की भक्ति अच्छे प्रकार से कर पाएँ। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.